Hello class first, good morning students, आज चिल्रेन आप पढ़ेंगे English grammar, English grammar में हम naming words पढ़ रहे थे, तो चलिए एक बार naming words की definition फिर से learn करते हैं, क्या था definition? The names of persons, animals, birds, places or things are called naming words. Say again, the names of persons, animals, birds, places or things are called naming words. Okay, आपको क्या करना है? देखिए यहाँ पे, look at the pictures and complete the sentences with naming words. आपको यहाँ पे कुछ pictures दिये हुए हैं, देखिए, उसको देखके sentence complete करना है, choose the words from the box. Box में से आपको क्या करना है? words, choose करने हैं. The words with the words in the box are not in the correct order. और जो box में आपको words दिये गया हैं, वो correct order में नहीं हैं. तो आपको इसमें से correct जो है, वो choose करके sentences complete करने हैं. तो आप उपर क्या लिखेंगे? class work, c, l, a, s, s, class, w, o, r, k, work. फर्स देखिए, the dash is shining. यहाँ पर क्या है? moon है. तो आप इसमें box में देखिए, कहीं moon दिया हुआ है? देखिए, यहाँ है. तो आप क्या लिखेंगे? the moon. यहाँ क्या फिल करेंगे? m, o, o, and moon is signing. moon क्या कर रहा है? signing कर रहा है, moon चंद्रमा चमक रही है. second क्या है? there is a bird in the dash. देखिए, bird यहाँ किस में बैठी हुई है? nest में ना? तो देखिए, यहाँ पर box में कहीं nest है. देखिए, यहाँ रहा. तो आप क्या लिखेंगे? n, e, s, t, nest. there is a bird in the nest. bird nest में, वहाँ bird nest में है. गोसले में है. थर्ड क्या है? the, dash is watering the plants. देखिए, यहाँ पर क्या है? एक माली है, वो क्या कर रहा है? plants को watering कर रहा है. तो इसको हम क्या कहते हैं? माली को जो plants में पानी देता है? gardener. देखिए, यहाँ पर कई gardener है? यह देखिए, यहाँ है. तो आप क्या लिखेंगे? G, A, R, D, E, N, E, R. The gardener is watering the plants. फोर्थ क्या है? The squirrel is climbing the dash. The squirrel कहाँ चड़ रही है? tree पर. तो आप क्या लिखेंगे? tree. देखिए, box में दिया हुआ है, यहाँ. तो आप लिखेंगे, T, R, E, E. The squirrel is climbing the tree. और आप उपर क्या लिखेंगे? 1, 2, 3. आपका classwork है. और फोर्थ से आप क्या लिखेंगे? homework. H, O, M, E, home. W, O, R, K, work. homework. फिप्थ है आपका, The dash is a tall animal. यह देखें, पिक्चर में क्या है? जिराफ. जिराफ क्या है? Tall means क्या होता? लंबा animal है. तो इसमें कहां दिया हुआ देखिए? यहां दिया. जिराफ. तो आपका क्या लिखेंगे? जिराफ. G, I, R, A, F, F, E. जिराफ. ठीक है? Next क्या है? He is reading a dash. यह क्या पढ़ रहे हैं? देखिए. यहां पर क्या दिया हुआ? न्यूस पेपर. हम एक भी देखिए. इसमें से फिल जो कर रहे हैं. अपने मन से नहीं कर रहे हैं. जो बाक्स में दिया हुआ और पिक्चर में जो दिखा रहा हैं. हम वही फिल कर रहे हैं. He is reading a... देखिए, यहां पर न्यूस पेपर दिया हुआ है. अब हम यहां क्या फिल करेंगे? न्यूस पेपर. वहां न्यूस पेपर पढ़ रहा है. न्यूस पेपर थीक है? तो आपको 1, 2, 3. यह 3 तक आपको क्लास वर्थ में कम्प्लीट करना है. और 1, 2, 3. यह 3 आपको हम वर्थ में कम्प्लीट करना है. आपको क्या करना है? देखिए, पिक्चर्स देखने हैं. pictures में देखिए, क्या है he is reading a newspaper देखिए वह newspaper पढ़ रहा है यह देखिए जिराफ है तो हमने यहाँ पर क्या फिल किया है giraffe, squirrel, किस पर चड़ रही है tree पर हमने यहाँ क्या फिल किया है, tree और यह क्या है, gardener watering a plant, gardener क्या कर रहा है plant को पानी दे रहा है, तो हमने यहाँ पे क्या फिल किया, गार्डेनर, यह देखिये, बर्ड किसमे है, नेश्ट में, तो हमने यहाँ क्या फिल किया, नेश्ट, और क्या शाइन कर रहा है, मून, तो हमने यहाँ क्या फिल किया, मून, इस बॉक्स में से आपको ढून के, और क्या क करना, ओके? I hope आपको अच्छे से समझ में आया होगा. Thank you.